नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों केशे हैं आप शबी उमिद करते हैं कि मांकाली के शुरबाशी आप शबी बहुत अच्छोंगे अपने घर में शुहस्तोंगी दोस्तों आप शुभी को बता दी कि मा काली ने आपको दिया है चार बड़ा शुभ संकेत और अब आपके जुवन काल में इन शुभ संकेत के शिरवाशी बहुत ही बड़ी खुशाली आपको प्राप्त होने वाली है जिहां दोसों आप आपको बता दी कि माता काली का अशुम अशुरबाद ही ये चार बड़ा शुब संकेत है जिहां दोसों आप शुवी को बता दी कि अब माकाली के अशुरबाशी आप शुमे की जुनकाल में अच्छी जिन्दगी शुरू होने वाली है जिहां दोस्आ आप भूल जाईए अपने पिछले शमी की दुख भरी कहानी कि क्यों दौस्आ मांकाली के श्रवाश अब आप शिभी की जुनकाल में खुशों की एक नई दुनिया बनने वाली है जिनके कारण दोस्आ आप शिभी की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े चमतकार होंगे जी हाँ दोसों दोसों आप शिवी को बता दी कि आज शाम से आप शिवी की जुनकाल में जो बड़े महत्पुन बदलाव होने वाले हैं जो बड़े महत्पुन चमतकार आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों देखकर आपके पेरों तेले जमिन खिशक जाएगी जी हाँ दोस्तों एक परकारशिक कहीं तो दोस्तों आई शाम से आप सिभी के जुनकाल में बहुती बड़ा हड़कंप मचने वाला है जी हाँ दोस्तों आप शिभी के जून से जो भी मुस्यूबत थी दोस्तों भा दूर होने वाली है आपके शामने जो भी परिशानियां खड़ी हो रही थी दोस्तों वे शामने शे अब हटने वाली है क्यों दोस्तों आप शिभी को बिदा दें कि माता काली काशी मशिरबाद आपशिवी के राशी पर हो चुका है जिनके कारण दोसों आपशिवी के कुंडली में चार बड़े शुवियों का निर्मान होने वाले हैं जी हाँ दोसों और ये चार बड़े शुवियों अगर आप इन शंकेत को जान जाएंगे तो दोस्वों माता कालिका वह चमतकार आप शेवी के जुनकाल में होगा, जिने जानकर आप शेवी जनने वाले पी रोड़ने लगेंगे, कि दोस्वों उनका होस उड़ जाएगा, वो सोच नहीं शक्ते थी कि आपकी जुनकाल में आर्थिक तंगी शब शमाप्त हो जाने वाली है, जिहां दोस्वों आप शेवी के जुनकाल में बहुत ही बड़ा चमतकार होगा, दोस्वों आप शेवी को बता दें कि आपने पिछले शेवी में अपने जुनकाल में बहुत कुछ शीखा है, बहुत कुछ शमजाबी है, क और केशे धोके दे जाते हीं दोसों वे शबातें भी आपको शिखाया है बिलकुल भी आप खुद को निराश ना समझे दोसों अब आप शिवे के जुनकाल में मांकाली का शिरबाद आ चुका है जिनके कारण दोसों अब आपके शारी दुख दर्द शमापत होंगे और जो दोसों हम आप शिवे को बता दी कि खुद मांकाली अब आपकी रक्षा करने वाली है जी हां दोसों अब आपके अच्छी जिन्दगी की शुरुआत होने वाली है और दोसों आज की इस वीडियो में आप बिलकुल ही भूल कर भी चार संकेत को नजर नदाज मत कीजिएगा कि दोसों ये आपकी जिन्दगाल का श्रव से बड़ा पहलू होगा जिसले आपको नी चिन्दगाल के दुख के रास्टे को श्रुक के रास्ते में बदल सकते हैं तो दोसों आगे इस वीडियो में हम श्रवी महत्पुन जानकरियां आप शिवी को दोने वाले हैं कि ये श इंबॉक्स में सच्चे मन सच्चे हिर्दे भावशी जय माकाली जरू लिखेगा दोसों माता रानी कशिव मश्रवाद आप शभी को प्राप्त होगा किश्मत के बंद दरवाजी खुल जाएंगे मुशुबत के शारे रास्ते बंद हो जाएंगे और जी उनकाल में उन्नत से पहले पहुंशके तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शभी को बता दे कि पिछले शमय में आपने बहुत अच्छे बूरे परिणाम देखे हैं जिहां दोस्तों पिछले शमय में आपने बहुत शारी परिश्यानियों का शामना किया है और पिछले शमय दोस्त आपके शाथ कुछ इसावी पस्तिती का रिर्मान हुआ है जिन में कोई दूसरा व्यक्ति होता तो दोस्तों खुद को शमाल नहीं पाता लेकिन दोस्तों पिछले शमय में आपने वह हर मुश्यूपत पस्तिती में खुद को शाहत के शाथ कार किया है जिहां दोस्तों बिल्क मदद की आश रखी थी और दोस्तों वहिश में वो लोग आपको धोखा देगे यूँ कहें तो किशी परकार से अपने हांत छुडा लिए लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि माताराने के शिरबाश अब आपको चार बड़े शंकेत मिलने वाले हैं जी हां दोस्तों और नहीं आपको धोका देश के और नहीं आपके कारियों में रुकावटें डाल सके तो दोस्तों कुछ बातों को आश रही आप उन्हें कान में रख लिजिए जी हां दोस्तों सबसे पहले आपको बता दी कि आश रही आपको जो बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है आश दोस्तों ये दो बातों का दिहान अब आपको अपने जीवन काल में रखना है शारी दोस्तों तिसरा जो बात है कि दोस्तों इस वर के परती लगाव आपको कम नहीं करना है दोस्तों दिन पर तर दिन कई शारे शे व्यक्ति होते हैं जिनके जुनकाल में कुछ पेशी आज जानेशी वो इश्वर को ही नदरंदाज करने लगता है इश्वर के लिए शमय नहीं निकाल पाता है तो दोस्तों इश्वर के आपको प्रेजुनकाल में कुछ यसे विश्विस बातों का ध्यान रखना है कि कि शी पर भी आंक मुंद कर भरुशार नहीं करना है और नहीं आपको इश्वर का अश्मरन करना है कि हे इश्वर हे दिवी माता हमारी कारियों में आप हमारी शहायता करें अगर कोई भूल हमसे हो जाए तो माता हमें मार दर्शन दें दोस्तों एश्य वानी का प्रियुक आप उतने मन में उच्चारण किजीगा दोस्तों माता रानी आ दोस्व बात करते हैं कि आख शाम से आपको कौन-कौन शे चार संकेत मिलने वाले हैं और दोस्व कौन-कौन शे बड़े खुशिए आपकी जुनकाल में दस तक देने वाली हैं दोस्तों सबसे पहले खुशी होगी आपके केरियर के छेत्र को लेकर जी है दोस्तों जो जादा पिछले कैश्य मेशे केरियर के छेत्र को लेकर बहुत जादा प्रिशान चल रही थी दोस्तों जिनका भी नोकरी नहीं है या फिर जिनका भी नोकरी छूट गया है दोस्तों व श्रबी की कुणुडुली में जो भी विप्राप्त ग chops सीनट को कुछ विद्वि आपको सॉप्थ मुंदाय संकेत मिलें जैसे कि दोस्तों कारेशित्र में UPको कुछ इसे संकेत मिले जो आपको लगे याप ніहीं!」 यह कारे बहुत ही छोटे कारे हैं यह कारे हम नहीं करेंगे तो दोस्तों यह मातारानी की शंकेत होगा जो कि दोस्तों आप शिबी के जिवनकाल में आने वाले हैं दोस्तों आए शाम से आपको जो भी कारे शमंदिक कुछ ऐसे शंकेत मिले जिनमें आपको लगे कि है कारे हमाली ले शही नहीं है तो दोस्तों उन कारें को आप बिल्कुल ही ना छोड़ें दोस्तों आप शिवी को बता दे कि हुआ कारे आपके लिए आने वाले भष्ष में बहुती बड़ा महत्मुर्ण शावित होगा और बहुती बड़ा वर्दान आप शिवी के लिए शावित होने वाले हैं तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखें और दोसों दूसरा जो शंकेत है वो आपके love life के लिए है जी हैं दोसों आप शबी को बता दे कि अब आपके love life में जो भी परिशानेया चल रही थी जो भी चीनताईं आपको अपने love relationship को ले कर थी दोसों वह आपके धीरे धीरे धूर होने वाले हैं प्रेंज दोस्वों हम आप शे भी को बता दें कि अब आपको अपने love relationship में अपने वहवार को बदलना होगा जी हाँ दोस्वों जेशे आप वर्ताव पिछले शे में अपने शाथी के शाथ कर रहे हैं दोस्वों उनमें अब आपको बदलाव करना ही होगा जी हाँ दोस्वं अगर आपको अगला व्यक्ति कुछ एशा कहा दे जिनसे आपका मन बहुत यादा दुखी हो तो दोस्वं व्यश्य में आपको दुखी नहीं रहना है कि दोस्वं एशा कार हमेशा रहु करवाते हैं व्यक्ति के अच्छे भाव में भी उन्हें बहुत ही गुश्य और बहुत ही चिर्चराशा बना देता है तो दोसों अगर आपके शाती आपसे गुस्य से भी बात करें तो दोसों वैश में आपको क्या करना है वैश में आपको जवाब नहीं तेना है बस दोसों आपको शान्त रहकर शमय का हिंतजार करना है दोसमों आने वाले शमे में आने वाले प्रस्तिति में आपको शुधार देखने को मिलेगा शादी श्रा दोसमों आपको वदा दें कि जो भी आपकी परिश्यानिया Love Relationship को लेकर चल रही थी दोसों वह शुब होने वाली है और गरहों की स्थिति में बहुत भड़ा प्रिवर्टन होगा जिनके कारण दोसों आपकी पारिवर्ग जोन में बहुत यह अच्छा बदलाव आने वाले है शादी दोसों तिसरा जो कारे है दिसरा जो शंके थे आप शबी के जुनकाल में श्वास्त को लेकर है जिहां दोसों आप शबी को बता दें कि पिछले कईश में से आपकी जुनकाल में पेट को लोकर शमयशाय चल रही है जिन से आपको लगे कि यह कार बिना दवाई शियब ठीक ही नहीं होगा तो दोस्तों यह में आपको डॉक्टर के पास तुरंती जाना चाहिए और डॉक्टर की शलाह आपको लेना चाहिए शादिश्रा दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि इनके लिए आपको कुछ महत्पुन उपाय भी करना चाहिए जैसे कि दोस्तों शनीवार और मंगलवार के दिन आपको हर्मान मंद्री में जाकर हनुमान जी को लालिटी का लगाना चाहिए दोस्तों इन शे बहुत शारे शंकट टल जाते हैं जो भी श्वास्वमिजी परिशानिया होती है दोस्तों भादूर होते हैं और महाबली हर्मान जी उनके जुन काल में हमेशा किरपार दिश्टी भर्षाते हैं इ्श्वर के भी शाथ आपको कायर करना है शाती डौक्टर के भी आपको श्लाइल लेना है पर दोस्तों चोधरी शारे शंकट है ओँ और दोस्तों अगर आपके को यशा वैक्ती आपके पास आय जो आपको लाव के कुछ एसे लाल लेते जो कि आपके शोच से बड़े हो लेकिन दोस्वं या इस्केकार किशल के बहकावेमें आकर मतकेजिएगा तो दोस्वं इन बातों को अब आपकको धियान रखना है कि दोस्तों माकाली का अंच आपके राश्की लोग होते हैं जिया दोस्तों अगर आप लालस में आकर को एशे गलती कर देंगे जो कि दोस्तों आपके आत्म समान को ठेस पहुचा दी तो दोस्तों ये शे में माकाली का शिर्वाद आप शिवी के जुनकाल से हट जाएंगी और दोस्तों बहुत शारी परिशानिया एक शाथ आप शिवी के जुनकाल में आज जाएंगी जो भी आपके लाब है दोस्तों वे शंकट में बदल जाएंगी दोसों भूल कर भी आप यह गलती मत किज़ेगा तो ऐ दोसों आगे इस वीडियो में और भी महत पुन जार करें आप शिवी के लिए बताने वाले हैं तो दोसों आगे भी वीडियो ध्यांश दिखिएगा दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपको परिवार में कुछ खास और बड़ा खुशियां देखने को मिलेगे जिसके कारण दोसों परिवार में खुशियां महरा माहर रहेगा शाथी साथ दोसों हम आप शिपी को बता दी कि ये अश्मी माता काली के शिरवाशी कोई एशा व्यक्ति आप शिपी की जुनकाल में आ सकता है जो कि दोसों आपको धन दे या पिर कुछ ऐसे कारी करने को कहे जो कि दोस्तों आप शिवी की जुनकाल के लिए बहुती अनावश्यक है तो दोस्तों उन कारियों को आपका बनने वाले हैं और दोस्तों कारियों में किया गया आपका पर्याश अब शफल होने वाला है कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि माताराणी का शिवी मशिरवाद आप शिवी के जिवनकाल में अब रहने वाली है शादी शाद दोस्तों आप शिवी को बता दें कि अब मांकाली के शिरवाश आपकी जुनकाल में कुछ इसे चमतकार होंगे कि दोस्तों जिन चीज़ों की आप जहाँ पिछले समय रखे थे जिनके लिए आप बहुत ज़़ा प्रयाश, बहुत ज़़ा मेहनद कर रहे थे दोस्तों वे सबी चीज आपको पराप्त होने वाली है दोस्तूं आपको बता दें कि आपके राशी में कुछ ऐसी संभवना ये दिख रही है के दोस्त्व एक शाद आपको चार बड़ी खुशकरी मिलेंगे चिनके कारण दोस्तों आप शिबी की जूनकाल में खुश यह थी खुश रहने वाली है जी हाँ दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपको चिंता में रहने के आउशकता नहीं है जी हाँ दोसों क्योंकि मांकाली का शिमेश्रबाद आप शिवी के शाथ है तो दोसों कारी में आप शांदार परदर्शन करेंगे जिसे लोग आपकी शहरना करने वाले हैं, आपकी तारिफ करते हुए नजर भी आने वाले हैं, जी हाँ दोसों इसे आपका जो आत्म विश्वास है वो कई गुना बढ़ जाएगा और आपके प्रश्णता का आपके खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहने वाले हैं, जी हाँ द कारण दोसों आपको बहुत ज़्यादा खुशे की अनुबटी होने वाली हैं, जी हाँ दोसों, हम आप शिवी को बिता दे कि यश्मी आपकी कुंडली में जो शुभियों का दिर्मान है या दर्शा रही है, कि आपको कुछ ऐसे महत्पुन वस्तू आपके हांस लगने वा तो दोसों एशे वस्तू अगर आपको मिले, तो दोसों इन बातों का दिर्णोर आपको कहीं पर भी नहीं पिटना है, और दोसों चुभिकेश ये इन शवी लाप को आपको रखना है, जी हाँ दोसों, शादिस साथ दोस्तूं हम आप शिवी को बताना चाहेंगे, कि लाप शमद में आपको कोई शुब समचार सुनने को मिल सकता है, आपकी लव पार्टनर में जो भी जगड़े जो भी विवाद चल रही तो दोसों वो शमापत होने वाले हैं, और आपको एक अच्छे लव पार्टनर से मुलाकात हो शकते हैं, जी हाँ दोसों, आप शिवी को बत शुब को बता दें, कि श्वास्त के लिए जो शमय होगा, बहुत ती महत्कुन शमय होगा, दोस्तों, श्वास्त के लिए आपको कुछ विशेज बातों का ध्यान भी रखना होगा, जैसे कि दोस्तों, आपको अपने खाने को लेकर यसमें बिलकुल ही सचित रहना होगा, जी हाँ, दोस्तों, ज्यादा जंक फूट का आपको श्यवन नहीं करना है, इसे दोस्तों, आपके शिर्दर्द, ठकान और कमजुरी की, आप महशूर कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों, अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे, अपने जुनकाल में, वयाम, और दोस्तों, म अगरे वाद आप शभी का दिन शुब रहे